क्या आप जानना चाहते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट पे कितने सारे sim card जो है अवेलेबल है, जो चल रहे हैं, रनिंग में हैं, और कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो आपको पता भी ना हो कि हमारे डॉक्यूमेंट पे ये नंबर कैसे इशू है। यानी कि ये सारी चीज़ें जो है गवर्नमेंट पोर्टल पे उपलब्ध है, जो कि वहाँ से आप चेक कर पाएंगे कि आपके डॉक्यूमेंट से कितने सारे sim card जो है एक्टिवेट है और कहीं फर्जी तो आपके डॉक्यूमेंट से कोई नंबर नहीं चल रहे हैं। इन सारी चीज़ों को जो है आप एक ही पोर्टल पर देख पाएंगे, वो भी गवर्नमेंट के पोर्टल पर। और वहाँ से जो है अगर आप उस नंबर को नहीं जानते हैं कि ये हमारे जो है डॉक्यूमेंट से या हमारे नंबर डॉक्यूमेंट से हमारे ये नंबर रजिस्टर्ड है तो ये किसका है, अगर आप उसको नहीं जानते हैं तो आप इजीली वहां से जो है रिपोर्ट करके उस नंबर को फर्जी में डाल सकते हो, यानी कि वो डीएक्टिवेट भी करा सकते हैं। वीडियो को पूरी देखिएगा कंप्लीट, मैं वीडियो को जो है डिस्प्ले पे दिखाऊंगा आपको कैसे पोर्टल पे चेक करना है कि आपके नाम पे कितने sim card जो है रजिस्टर्ड हैं। सो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा दोस्तों। चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए प्रोवाइड करते रहते हैं। चलिए देखते हैं स्क्रीन पर।
आपको अपने फ़ोन में या लैपटॉप, पीसी ब्राउज़र जो भी है ब्राउज़र को क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, यानी गूगल को, और वहाँ पे जो है सर्च बार में आपको जो है सिंपली टाइप करना है tafcop, ठीक है। tafcop सर्च करेंगे। tafcop सर्च करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आपको स्पेलिंग दे, देख लेनी है tafcop. tafcop डालने के बाद ये जो गवर्नमेंट पोर्टल है, ठीक है, टेली कम्युनिकेशन का है, दूर से भारत दूरसंचार का, सबसे ऊपर वाला जो आता है tafcop, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको जो है सबसे ऊपर का जो दिख रहा है, यानी कि जो सबसे ऊपर का वेबसाइट दिख रही है, आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, tafcop डॉट और D G telecom dot G O V dot in करके आपको वेबसाइट देखने को मिलेगा। तो सबसे ऊपर वाली जो वेबसाइट है आपको सिंपली उसी पे टाइप कर लेना है, यानी वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे जो है ये भारत दूरसंचार की वेबसाइट है tafcop, जो कि यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है जो है ये फैसिलिटी जो है फ्रॉडस्टर मैनेजमेंट कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए दिया गया है। यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर एंटर कर लेना है जो रजिस्टर्ड है। फ़ोन नंबर करने के बाद आपको रिक्वेस्ट ओटीपी करना है। रिक्वेस्ट ओटीपी करने के बाद आपको यहाँ पे जो है एक ओटीपी भी आएगी। ओटीपी आपको यहाँ पे वैलिडेट करना होगा जिस नंबर से आपको चेक करना चाहते हैं या जो आपके आधार से लिंक है, ठीक है। उसके बाद आपको ओटीपी यहाँ पे सबमिट कर देना है। ओटीपी जैसे ही आता है, ओटीपी सबमिट करने के बाद आपको जो है वैलिडेट करना है, ठीक है, वैलिडेट करना है। वैलिडेट करने के बाद जो है आपकी डिटेल्स होगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है अपनी जो है ओटीपी यहाँ पे हमारी आ चुकी है, हम यहाँ से इसको वैलिडेट कर देते हैं। वैलिडेट करने के बाद जो है आपको कुछ आ, फिर उसके बाद जो है ये रिजल्ट शो कर दिया, ठीक है। यहाँ पे ऊपर सबसे देख सकते हैं list of mobile number registered on your ID. बाकी ये सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिए, ठीक है। जो आपको यहाँ पे बताया जो रिक्वायर है उसको ठीक है, जो नहीं रिक्वायर है उसको आप जो है किसी भी हिचक के जो है आप रिपोर्ट कर सकते हैं। यानी यहाँ पे हमारा जो है तीन नंबर शो कर रहा है, यानी हमारी आईडी से यहाँ पे तीन नंबर जो है शो कर रहे हैं। ये तीनों नंबर हमें रिक्वायर हैं, नहीं रिक्वायर हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं this is not my नंबर, ठीक है, यहाँ से आप रिपोर्ट कर सकते हैं, या not not required, ठीक है, नॉट रिक्वायर्ड या रिक्वायर्ड। आप इसको जो है अगर चाहते हैं कि नॉट रिक्वायर्ड है या this is not my number है तो आपको यहाँ पे बॉक्स पे क्लिक कर लेना है। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद आपको कौन सा ऑप्शन चूज़ करना है, यानी this is not my number यानी मेरा नंबर नहीं है, या नॉट रिक्वायर्ड या रिक्वायर्ड, तो आपको सिंपली उसको करके और बॉक्स पे क्लिक करके रिपोर्ट कर देना है, ठीक है। रिपोर्ट करने के बाद जो है ये यहाँ से इनको जो है सिस्टम पे चला जाएगा, जहाँ से वो आपकी रिपोर्ट को आप यहाँ पे ट्रैक भी कर सकते हैं। ऊपर ट्रैक स्टेटस या कैंसिल जो भी है, ऊपर एक बॉक्स दिख रहा है आपको, बॉक्स में जो है देख सकते हैं, ठीक है। वहाँ से ट्रैक करके आप इसको इजली रिकवर जो है इजली ट्रैक कर सकते हैं। सो इस तरह आप जो है अपनी प्रोटेक्शन रख सकते हैं, यानी आपके डॉक्यूमेंट से अगर कोई भी फर्जी नंबर दिख रहा है तो उसको आप इजीली रिपोर्ट कर सकते हैं। रिपोर्ट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रिपोर्ट करने के बाद जो है आपकी जो है वो फ्रॉड नंबर या जो अनचाहा नंबर वो हटा दिया जाएगा। सो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर।